हेलो गाइस, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Alok motion classes में। गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप Coursera से कैसे SQL की सर्टिफिकेशन को कंप्लीट कर सकते हैं, जो कि University of Michigan से है। तो ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो कि कॉलेज स्टूडेंट है या केवल Coursera से SQL की सर्टिफिकेशन कंप्लीट करना चाहते हैं और रिज्यूमे में अपने लगाना चाहते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा कि आप कैसे SQL की सर्टिफिकेशन जल्द से जल्द प्राप्त करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पास मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि मैंने ऑलरेडी अपना सर्टिफिकेशन कंप्लीट कर चुका है। यहाँ पास आप देख सकते हैं, ये है मेरा सर्टिफिकेशन, ठीक है, कंप्लीटेड बाय आलोक, ये है मेरा सर्टिफिकेशन, तो आप यहाँ पास देख सकते हैं। ओके, सो यहाँ पास मैं अपने दोस्त का सर्टिफिकेशन कंप्लीट कर रहा हूँ, तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं वीडियो बना दूँ ताकि और लोगों की हेल्प हो सके। सो यहाँ पास आप मेरा लिंक्डइन पे विजिट कर सकते हैं, लिंक्डइन प्रोफाइल पे आलोक पटेल, ठीक है, आपको यूजर आईडी alokmotion डालना है, आप आ जाएंगे। और यहाँ पास मैंने टेबलू का भी सर्टिफिकेशन कंप्लीट किया है Coursera से, और यहाँ पास SQL का भी किया है, A W S S three basic project भी किया है। सो अगर आप भी करना चाहते हैं तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, कैसे करना है उसके लिए भी मैं वीडियो बना दूंगा, ठीक है। सो अभी हम फिलहाल करते हैं SQL का सर्टिफिकेशन। सो यहाँ पास आप देख सकते हैं जो अभी हमारे फ्रेंड्स का SQL सर्टिफिकेशन के लिए उन्होंने जो कोर्स अप्लाई किया था, सो यहाँ पास उसकी जो डेडलाइन दी गई थी वो क्या हो चुकी है, समाप्त हो चुकी है। तो यहाँ पास हम करेंगे रीसेट डेडलाइन, ठीक है। सो यहाँ पास रीसेट डेडलाइन करते ही यहाँ पास हमारा डेडलाइन जो है रीसेट हो गया। अब इसे हम कर सकते हैं शुरू कोर्स को। सो ओके, हम शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आपको भी ये जानना है कि Coursera से कैसे पेड कोर्स को फ्री में सर्टिफिकेशन कंप्लीट करते हैं और पढ़ते हैं, तो अगर आप ये जानना चाहते हो तो comment में बताएं, उसके लिए भी एक अलग से मैं वीडियो बना दूंगा। ओके, तो यहाँ पास मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ठीक है। तो चलिए मैं अपने कोर्स पे आ चुका हूँ। ये हमारा फर्स्ट वीक है, चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पास मैं इसे जल्दी से जल्दी कंप्लीट करूँगा, वीडियो को आगे बढ़ा बढ़ा, ठीक है। आपको वीडियो को देखते जाना है और फिर कंप्लीट करने की कोशिश करना है। सबसे पहले अपना स्वयं करना है, फिर इसके बाद हम हमसे हेल्प लेना है, ठीक है, जब परेशान हो जाओ, ठीक है। सो सबसे पहले तो मैं यही कहूँगा कि अपने से करो, क्योंकि मैंने खुद से सीखी है पूरी, खुद से करके, ओके, मैंने कहीं से हेल्प नहीं ली है। तो यहाँ पास मैं जल्दी जल्दी से इसे कंप्लीट करता हूँ, मार्क एज कंप्लीट। ओके, सो ये हो गया हमारा कोर्स मटेरियल कंप्लीट। अब हम देखेंगे lecture material. So lecture material को हम जल्दी से कंप्लीट करते हैं। तो वीडियो को मैं किया यहाँ पास प्ले और मैं इसके गया एंड पे, और एंड पे जाने के बाद ये हो गया कंप्लीट।
You at the end.
आ, ये हमारा पहला कंप्लीट हो चुका। अब हम दूसरे पे आ चुके हैं और दूसरे पे भी क्लिक करते हैं और इसे हम सीधे यहाँ आगे बढ़ाते हैं और इसे हम कंटिन्यू करते हैं।
Hello and welcome to our screen recording.
ये हमारा दूसरा भी ठीक हो गया। बेसिकली फर्स्ट वीक में आपको दो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने के लिए बताया जाएगा, ठीक है, जो कि ज़रूरी है, जिसके बिना आपका जो SQL सर्टिफिकेशन है वो हो ही नहीं सकता, ठीक है।
Hello, everybody. Welcome to Web.
तो करना ज़रूरी है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा अभी थोड़ी देर बाद कि कौन-कौन से सॉफ्टवेयर हैं, ठीक है। सो यहाँ पास आप देख सकते हैं कौन से सॉफ्टवेयर है।
Hello, and welcome to Web Applications for Everybody.
मैं अभी केवल वीडियो कंप्लीट कर दूँ बस, ओके।
In this, we're going to
तो मैं ऑडियो को म्यूट कर देता हूँ और यहाँ पास आप देख सकते हैं, और ये रीडिंग मटेरियल है, इसे हम मार्क एज कंप्लीट करते हैं, ओके। और फिर इसके बाद यहाँ पास आ, कुछ भी टाइप कर दो, सब आ, सब में चेक मार्क होना चाहिए, ठीक है, ये हो गया। और फिर इसके बाद यहाँ पास रीडिंग मटेरियल है कुछ, तो इसे भी हम करते हैं mark as complete, okay. So यहाँ पास आप देख सकते हैं रीडिंग मटेरियल, ये टास्क है, कैसे टास्क करना है वो बताया है, ठीक है। सो अभी मैं करता हूँ कंप्लीट क्योंकि मैं आपको खुद बताने वाला हूँ, ओके। अब यहाँ पास ये आपको असाइनमेंट है प्री प्री ग्रेडेड, ठीक है। सो यहाँ पास आपको इंस्टॉलेशन के लिए उनको कंफर्म करना है कि हाँ आपने इंस्टॉल कर लिया है माई पी एच पी वो आ, जो भी फर्स्ट वीक का असाइनमेंट था। तो यहाँ पास सबसे पहले आपको क्या इंस्टॉल करना है, देखिए सबसे पहले आपको एक इंस्टॉल करना है मैप, ठीक है। तो यम ए एम पी और डाउनलोड लिख देना है, तो ये हो गया डाउनलोड, ठीक है। यहाँ पास आप देख सकते हैं इसका जो फर्स्ट वेबसाइट है, ठीक है। सो इस पर क्लिक करना है। यहाँ पास आप देख सकते हैं इसका website W W W map dot inform, ठीक है। तो यहाँ पास इसे क्लिक करेंगे तो ये हो जाएगा, ओके। यहाँ पास आपको जो भी आपका डिवाइस हो, यहाँ पास हमारा विंडो इलेवन है, लेकिन यहाँ पास विंडो टेन का चलेगा, ठीक है। तो रिकमेंडेड है, तो मैं यहाँ पास इसे डाउनलोड कर लूँगा। मैक के लिए ये है, ठीक है, आप यहाँ देख सकते हैं, ओके। तो मैं इसे डाउनलोड करता हूँ और यहाँ पास डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद ये सीधा डाउनलोड होने लगेगा, आप यहाँ पास देख सकते हैं, ओके। ये आप यहाँ पास देख सकते हैं, ओके। फिर इसके बाद यहाँ पास आपको डाउनलोड कर लेना है, मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा है तो मैं इसे कैंसिल करता हूँ, ओके। सो यहाँ पास मैंने इसे कैंसिल कर दिया। अब यहाँ पास देखो, इसे डाउनलोड करके सिंपली इंस्टॉल कर लेना है और इंस्टॉल करने के बाद आपको दूसरा सॉफ्टवेयर यहाँ पास डाउनलोड करना है जिसका नाम है जैम। तो इसका X A M P P, okay, तो एम पी पी, ओके, ये आपको सर्च कर देना है। सो यहाँ पास इसका जो फर्स्ट वेबसाइट है इस पर आप क्लिक करिएगा, आप यहाँ पास इसे डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए क्लिक करते हैं हम यहाँ पास, आप देख सकते हैं, ओके। तो यहाँ पास आपको डाउनलोड पे आ जाना है, ये देख लीजिए यहाँ पास एक तो डाउनलोड है, क्लिक टू डाउनलोड, ठीक है। और यहाँ पास या तो आप यहाँ से भी आ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। सो यहाँ पास आपको क्लिक करना है। सो यहाँ पास आप इसे पहला वाला डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपली आपको डाउनलोड पे क्लिक करना है और यहाँ पास ये डाउनलोड होने लगेगा, लगभग डेढ़ सौ एम बी का है, आप यहाँ पास देख सकते हैं, ओके। सो यहाँ पास मैं इसे करता हूँ कैंसिल, आपको करना है डाउनलोड और फिर इसके बाद कर लेना है इंस्टॉल, ठीक है। इंस्टॉल करना तो आपसे आता है, केवल नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है, आपका हो जाएगा इंस्टॉल, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पास देखिए, ओके, तो आप जैसे ही ऑप्शनल असाइनमेंट का रीडिंग पार्ट कंप्लीट करते हैं, तो यहाँ पास आपके पास एक आता है अनग्रेडेड एक्सटर्नल टूल, ठीक है। सो इसमें भी आपको एक असाइनमेंट है जिसमें आपको दो स्क्रीनशॉट अपलोड करने हैं। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पास सबसे पहले आपको यहाँ पास I agree पर क्लिक कर लेना है और इसके बाद यहाँ पास ओपन टूल पे क्लिक करके यहाँ आ जाना है, ठीक है। सो यहाँ पास आपको करना क्या है, देखिए एक डिस्प्ले एरर्स का स्क्रीनशॉट अपलोड करना है और एक आपको P H P my admin show करना है। ओके, सो यहाँ पास आपको करना कैसे है मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ। ओके, तो सबसे पहले मैंने जो आपसे सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कराया था उसे ओपन कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पास हम मैम्प सॉफ्टवेयर इंस्टॉल ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पास जैसे कि हम यहाँ पास ओपन करते हैं डबल क्लिक करके, तो यहाँ पास देखिए यहाँ पास कुछ इस प्रकार के ऑप्शन आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पास देखिए आ, सबसे पहले आपके में होगा यहाँ पास कुछ ऐसा इंटरफेस। देखिए यहाँ पास अभी हमारा जो सर्वर है वो स्टार्ट है। सबसे पहले मैं इसे स्टॉप कर देता हूँ। ओके, तो ये मैंने इसे स्टॉप कर दिया। तो यहाँ पास आपके पास कुछ इस प्रकार होगा, ठीक है। यहाँ पास जो अभी हमारा सर्वर है वो डिस्कनेक्ट है, ठीक है, माई पी एच पी एडमिन से। सो सबसे पहले इसे हम करते हैं सर्वर को स्टार्ट। ओके, तो यहाँ पास हम सर्वर को कर दिए स्टार्ट। तो यहाँ पास देख सकते हैं अपाची सर्वर और माई SQL सर्वर जो है वो कनेक्ट हो चुका है मेरे पी एच पी एडमिन से। सो यहाँ पास हमको करना क्या है, ओपन वेब स्टार्ट पेज, ठीक है। तो यहाँ पास आपको क्लिक करना है इसमें ओपन वेब स्टार्ट पेज पे। सो यहाँ पास आप देख सकते हैं स्टार्ट का बटन है, ठीक है, यहाँ पास स्टार्ट का बटन है और ये टूल का बटन है। ओके, सो यहाँ पास आपको करना क्या है, यहाँ पास आपको टूल के बटन पे क्लिक करना है। तो चलिए टूल के बटन पे क्लिक करिए। तो यहाँ पास जैसे आप टूल के बटन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पास आपके पास आता है पी एच पी इन्फो और एक आता है आपके पास पी एच पी इन्फो और पी एच पी एडमिन आता है। ओके, तो यहाँ पास आपके पास एक पी एच पी इन्फो और पी एच पी इन्फो आता है। तो यहाँ पास आपको करना क्या है, पी एच पी इन्फो पे क्लिक करना है। मेरा पी एच पी इन्फो खुल रहा है। तो यहाँ पास आप देख देखिए सबसे पहले कि इसका वर्जन क्या है, देखिए पी एच पी 8.01, ठीक है। तो ये है इसका वर्जन, आप यहाँ पास देख सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पास आपको सर्च करना है डिस्प्ले एरर्स, ठीक है। तो यहाँ पास पे मैंने इसे जूम कर देता हूँ, ठीक है, ताकि आपको अच्छे से दिखे। और मैं सर्च कर लेता हूँ यहाँ पास सीधे डिस्प्ले एरर्स। तो यहाँ पास अभी आप देखेंगे जो डिस्प्ले एरर्स है वो क्या है, ऑफ है, ठीक है। यहाँ पास आप क्लियरली देख पा रहे होंगे ऑफ है। तो यहाँ पास हम पी एच पी एडमिन अभी तक नहीं चला सकते क्योंकि इसे हमें क्या करना पड़ेगा, ऑन करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पास हमें डिस्प्ले एरर्स जो है ऑन करके स्क्रीनशॉट लेना पड़ेगा। तो चलिए सबसे पहले ऑन करने के लिए आपको मैं बताता हूँ करना क्या है। तो यहाँ पास जो आपने मैम इंस्टॉल किया है, ठीक है, तो यहाँ पास आपको अपने आ, दिस पीसी में आ जाना है और इसके बाद आपने यहाँ पास विंडोज सी में आपने इसे क्या किया होगा, इंस्टॉल किया होगा, ठीक है। तो यहाँ पास मैम के फाइल में आ जाना है और इसके बाद आपको यहाँ पास कॉन्फ पे आना है। यहाँ पास आप देख सकते हैं, आ, मैं इसकी साइज़ बड़ा कर देता हूँ, ठीक है, ओके। तो यहाँ पास आप देख सकते हैं कॉन्फ पे आना है और इसके बाद आपको यहाँ पास जो मैंने आपको वर्जन बताया था ना कि वर्जन देख लीजिए, सो यहाँ पास मैं आपको फिर से एक बार दिखा देता हूँ सबसे ऊपर जाके, ठीक है। तो यहाँ पास आप वर्जन देख पा रहे होंगे 8.0.1, ओके। सो यहाँ पास देख सकते हैं, सो इसी वर्जन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पास आप देखेंगे कि ये जो वर्जन है कौन सा है, 8.0.1, ये यहाँ पास आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। ये वाला जो वर्जन है ये है, ठीक है। सो इस पर क्लिक करेंगे तो आपको एक पीएचपी फाइल मिलेगा। सो इस पर क्लिक करना है, डबल क्लिक करना है और इसे ओपन कर लेना है। आपके नोटपैड में ये आसानी से ओपन हो जाएगा, ओके। सो इसे हम फुल साइज करते हैं। अब इसमें आपको सर्च करना है डिस्प्ले एरर्स। तो ओके, यहाँ पास आपको कंट्रोल एफ की मदद से डिस्प्ले एरर्स सर्च कर लेना है। तो यहाँ पास आपको जो डिफ़ॉल्ट के नीचे डिस्प्ले एरर्स मिलेगा उसे सर्च करना है। सो हम देखते हैं यहाँ पास, देखिए यहाँ पास ये है डिफ़ॉल्ट और इसके नीचे क्या है, डिस्प्ले एरर्स, ओके। सो यहाँ पास इसे हमें हमें कर देना है ऑन। तो यहाँ पास हम इसे कर देते हैं ऑन, ओके। तो और यहाँ पास जो डिस्प्ले स्टार्टअप एरर्स है इसे भी हमें कर देना है ऑन। तो चलिए इसे भी हम कर देते हैं ऑन, ओके। और फिर इसके बाद आपको सेव कर देना है कंट्रोल एस की मदद से, या आप इसे यहाँ से भी आ, फाइल और यहाँ पास सेव की मदद से सेव कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पास हो चुका अब ये सेव, इसे आपको कर देना है मिनिमाइज और इसे भी हम करते हैं मिनिमाइज और इसे भी हम करते हैं मिनिमाइज, ठीक है। अब यहाँ पास जो आपका सर्वर था मैम सर्वर, उसे आपको करना है स्टॉप, एक बार स्टॉप करना है, ठीक है। और फिर इसके बाद आपको क्या कर देना है, स्टार्ट सर्वर कर देना है, ठीक है। पहले डिस्कनेक्ट करना है, फिर से कनेक्ट कर देना है, ओके। तो यहाँ पास हमने फिर से इसे कनेक्ट कर दिया। अब इस पेज को हम फिर से रिफ्रेश रिफ्रेश करेंगे। अभी आप देख लीजिएगा अभी क्या है, ऑफ है, ठीक है। अब इसे हम क्या करते हैं, रिफ्रेश करते हैं। तो हम यहाँ पास रिलोड करते हैं और यहाँ पास आप देख सकते हैं कि ये क्या हो चुका, ऑन हो चुका, ओके। मैं एक बार फिर आपको दिखा देता हूँ, ये ऑन हो चुका है, ठीक है। तो ये जो आपका पीएचपी वर्जन में डिस्प्ले एरर्स था, ठीक है, तो आप इस प्रकार इसे ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पास देख सकते हैं आप, ओके। तो ये हो चुका ऑन। अब इसके बाद यहाँ पास आपको इसका करना क्या है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है। तो यहाँ पास हम चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले लेते हैं। तो कहाँ गया डिस्प्ले एरर्स, ये है, ठीक है। तो मैं इसका स्क्रीनशॉट ले लिया एक, और फिर इसके बाद यहाँ पास हमें इसका पीएचपी एडमिन का स्क्रीनशॉट लेना है, ओके। तो यहाँ पास मैं सबसे ऊपर जाऊंगा, ये टूल्स पे क्लिक करूंगा और पीएचपी एडमिन पे क्लिक करूंगा। तो ये है हमारा पीएचपी एडमिन। ओके, यहाँ पास आप सर्वर देख सकते हैं लोकल होस्ट 3307। ओके, सो यहाँ पास आपको करना क्या है, इसका सिंपली स्क्रीनशॉट ले लेना है। तो चलिए यहाँ पास मैं इसका भी स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पास हमने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया, हमने दोनों का स्क्रीनशॉट ले लिया। अब हमें करना क्या है, यहाँ पास इसे इसमें अपलोड कर देना है। तो चलिए यहाँ पास हम सबसे पहले डिस्प्ले एरर्स को अपलोड करते हैं। तो यहाँ पास चलिए देखते हैं, स्क्रीनशॉट हमने लिया है तो यहाँ पास पिक्चर्स में होगा स्क्रीनशॉट। ओके, सो ये वाला हमारा जो है डिस्प्ले एरर्स का है, सो इसे हम अपलोड करते हैं। और इसके बाद ये हमारा जो दूसरा है इसमें ये वाला है हमारा पीएचपी एडमिन का, ठीक है। यहाँ पास हमें सबमिट कर देना है और सबमिट करने के बाद हमें डन कर देना है बस। ओके, तो ये हो रहा हमारा अपलोड, ये हो गया हमारा असाइनमेंट सबमिटेड। अब यहाँ पास हमें करना क्या है, यहाँ पास अपलोड कर देना है, यहाँ पास देख सकते हैं, और ये हमें डन कर देते हैं यहाँ पास, ठीक है। तो ये हो गया हमारा डन। ओके, अब यहाँ पास इसे हम रिफ्रेश करते हैं। आप यहाँ पास देखेंगे कि ये जो चेक मार्क है आ चुका होगा। ओके, तो देखते हैं, तो रिफ्रेश कर रहे हैं हम। ये देखिए आपका यहाँ पास ये जो असाइनमेंट है वो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पास जो बोनस मटेरियल है इसका भी हम वीडियो चला के इसे भी हम टिक मार्क करा लेते हैं। ओके, तो ये हमारा कंप्लीट का मार्क हमारा इसमें भी आ जाएगा। तो ये हो चुका ग्रीन चेक। ओके, सो ये हो गया हमारा वीक फर्स्ट का कंप्लीट। यहाँ पास इसे हम रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पास देखेंगे कि week 1 हमारा जो है कंप्लीट हो चुका। ओके, तो यहाँ पास आप आपने देखा कि week 1 हमने कैसे कंप्लीट किया। अब इसके बाद हम चलते हैं week 2 पे। ओके, तो यहाँ पास चलिए हम week 2 पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पास हमारा आ, सबसे पहले ओवरव्यू डाटा ऑफ डाटाबेस है, तो यहाँ पास हम इसे करते हैं रिज्यूम और यहाँ पास ओपन करते हैं इसे और चालू करते हैं और सब में हम फटाक से ग्रीन टिक ले लेते हैं वीडियो को आगे बढ़ा बढ़ा के। ओके, तो आप वीडियो को देखिएगा और पढ़िएगा और फिर इसके बाद क्लिक करिएगा। मैं आपको केवल बता रहा हूँ कि आप कैसे कंप्लीट कर पाएंगे। ओके, सो जल्दी जल्दी से मैं इसे कर लेता हूँ। ओके, और अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बटन दबा दें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो लाता रहूँगा। तो सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबा दें, ठीक है। तो ये हो गया। अब यहाँ पास बोनस मटेरियल है तो इसे हम क्लिक करते हैं और और यहाँ पास अब हमारा क्विज़ है। तो यहाँ पास हम क्विज़ कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पास सबसे पहले तो हम यहाँ पास क्विज़ पे क्लिक किए, एक मिनट, यहाँ पास हम सबसे पहले क्विज़ पे क्लिक किए। अब यहाँ पास आपको जो क्विज़ है इसमें आपको 80% से ऊपर लाना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पास आप देख सकते हैं जो ग्रेड है 80% से ऊपर लाना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पास हम करते हैं रिज्यूम असाइनमेंट, ठीक है। तो यहाँ पास चलिए स्टार्ट करते हैं इसे। सो यहाँ पास क्विज़ है, देखिए अब यहाँ पास जल्दी करते हैं सारे क्विज़ को। तो सबसे पहले तो यहाँ पास फिलिंग इन द ब्लैंक्स है, देखिए क्या है।
तो पहला देखिए D B A stand for, ठीक है। तो यहाँ पास हमारे में पहले से आंसर दिख रहा, तो देखिए यहाँ पास क्या है, डी इसका आंसर हो जाएगा डाटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर, ठीक है। ये इसलिए पहले से आ गया क्योंकि हमने इसका क्विज पहले भी कर चुका है, ओके। तो देखिए यहाँ पास अगला क्वेश्चन है यहाँ पास, structure query language is use to, तो यहाँ पास रन पीएचपी को छोड़कर सारे के लिए होता है, क्रिएट डिलीट और इंसर्ट डाटा के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पास देखिए, which statement is the right syntax to make a new database using command line, okay. So यहाँ पास इसका आंसर हो जाएगा क्रिएट डेटाबेस पीपल, ओके। अगला क्वेश्चन है यहाँ पास, insert into is the keyword keyword use to insert data into tables, तो ये है ट्रू। अगला क्वेश्चन है यहाँ पास, which keyword is use to add condition to your query, तो यहाँ पास इसका आंसर हो जाएगा वेयर। और इसी तरह अगला क्वेश्चन है यहाँ पास, which command is use to retrieve all data all records from the table, okay. तो इसका आंसर हो जाएगा select string from user, okay. अगला क्वेश्चन है यहाँ पास, which keyword will cause the result of the query to be displayed in the stored order, okay. तो यहाँ पास इसका आंसर हो जाएगा ऑर्डर बाय। अगला क्वेश्चन है, the limit clause helps to narrow down the scope of the query, तो इसका आंसर हो जाएगा ट्रू। अगला क्वेश्चन है यहाँ पास देखिए, a column allocated a string with a variable amount of space depending on the data length that is actually stored, okay. तो इसका आंसर हो जाएगा वायर कैरेक्टर। अगला क्वेश्चन है यहाँ पास, a column a type character can not be indexed index index sorry indexed, okay. तो यहाँ पास इसका आंसर हो जाएगा फॉल्स। और अगला क्वेश्चन है यहाँ पास, तो इसका भी आंसर हो जाएगा फॉल्स। और यहाँ पास इसका हो जाएगा 1970, ओके। और इसका आंसर हो जाएगा फॉल्स, और इसका आंसर हो जाएगा फॉल्स, और इसका आंसर हमें मालूम नहीं करेक्ट आंसर क्या है। और यहाँ पास हम करते हैं क्लिक और इसे हम करते हैं सबमिट, ओके। तो यहाँ पास आप देख सकते हैं हमने 93% ग्रेड स्कोर कर लिया है। तो यहाँ पास देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन सही हुए हैं। आ, ये सारे क्वेश्चन सही हैं, एक क्वेश्चन मेरे ख्याल से गलत है बस। ठीक है, ये मैंने बोला था ना, तो ये फिफ्टींथ नंबर का क्वेश्चन जो है मेरा रॉन्ग था, ठीक है, बाकी सारे हैं। तो यहाँ पास हमने 93% ग्रेड स्कोर कर लिए हैं, ठीक है। तो ये हो गया और ये week 2 है, ओके। अगला क्वेश्चन यहाँ पास देखते हैं जो बोनस वीडियो है, तो इसको कंप्लीट करते हैं, ठीक है। तो चलिए देखिए, आ, मैं इसे ऑन करके एंड करता हूँ सीधे, ठीक है। तो ये हो रहा है एंड और ये हो गया ग्रीन टिक। और इसके बाद यहाँ पास अगला है असेसमेंट है, तो देखिए असाइनमेंट है यहाँ पास। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, यहाँ पास देखिए।
असाइनमेंट में है क्या, सबसे पहले यही देख लीजिए असाइनमेंट में है क्या। ओके, आ, इसमें आपको टेबल क्रिएट करने हैं, क्रिएट करने हैं, ठीक है। और टेबल क्रिएट करने के बाद तीन टेबल क्रिएट करने हैं और इसके बाद जो इसका फर्स्ट डाटा आएगा इसे आपको पेस्ट करना है, ठीक है। तो चलिए इसे हम मार्क एज कंप्लीट कर देते हैं। मैं आपको बताता हूँ यहाँ ग्रेडेड एक्सटर्नल टूल पे, तो यहाँ पास आपको करना क्या है, यहाँ पास इसे ऑटो ग्रेडर जो है यहाँ पास signal single table SQL user, ठीक है। सो सबसे पहले यहाँ पास आपको इसे क्लिक कर कर ओपन टूल कर लेना है, ठीक है। सो ये हो गया आपका टूल ओपन और यहाँ आपको सबमिट करना है। ओके, सो सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, जो इन, ये इंस्ट्रक्शन दिए है ना, इस इसी से आपको इस असाइनमेंट को कंप्लीट करना है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, जो मैंने आपसे जैम्प डाउनलोड करवाया था, ठीक है। तो यहाँ पास आपको जैम्प ओपन कर लेना है। तो यहाँ पास आप सर्च कर सकते हैं XAMPP, अपने विंडो पे सर्च करने के बाद यहाँ पास उसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पास जो आपका अपाची और MySQL है इसे स्टार्ट कर लेना है, ठीक है। सो यहाँ पास आप देख सकते हैं ये अपाची स्टार्ट हो चुका है, यहाँ पास जो पोर्ट है वो भी स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। फिर इसके बाद MySQL स्टार्ट कर लेना है, तो यहाँ पास ये भी स्टार्ट हो गया। हो सकता है कुछ लोगों का यहाँ पास जो MySQL है यहाँ पास स्टार्ट ना हो, सो एक काम कर सकते हैं, ये जो, जो जैम्प है उसे अनइंस्टॉल करके फिर से इंस्टॉल करें, ठीक है, या अपग्रेड नहीं हुआ हो तो अपग्रेड कर लें, ठीक है। सो ये हो गया हमारा दोनों स्टार्ट। अब यहाँ पास आपको क्या करना है, यहाँ पास MySQL के एडमिन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप MySQL के एडमिन पे क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पास पहुँच जाते हैं माई पी एच पी पे के, के लोकल होस्ट में, ठीक है। सो यहाँ पास आपका जो सर्वर है शायद मेरा कनेक्ट नहीं है, एक बार मैं रिट्राई टू कनेक्ट करके देखता हूँ और मैं एक बार मैप पे देखता हूँ, यहाँ पास दोनों ऑन है। ओके, सो यहाँ से एक्सेस डिनाइड बता रहा है। आ, मैं मेरे पास दूसरा भी तरीका है कि कैसे ऑन करना है, ठीक है। तो फिर से एक बार मैं करके इसे देखता हूँ। ओके, तो यहाँ पास ये नहीं हो रहा चालू। तो यहाँ पास आपको करना है क्या है, जो यहाँ पास आपका MAMP है, ठीक है। सो इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद टूल पे जाना है और इसके बाद पी एच यहाँ पास आ जाना है P H P my admin पे। ओके, और फिर इसके बाद यहाँ पास कुछ ऐसा इंटरफेस रहेगा। इसके बाद आपको यहाँ पास अब MySQL मिल जाता है, यहाँ पास आप देख सकते हैं। ओके, तो इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। और इसके बाद क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पास एक डेटाबेस क्रिएट करना है, ठीक है। तो यहाँ पास जैसा कि आप देख सकते हैं, सो यहाँ पास जो आपका असाइनमेंट था, तो यहाँ पास देखिए सबसे पहले आपको फर्स्ट क्या करना है, create a MySQL database और uses existing database. Okay, so यहाँ पास इसे आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पास आपको यहाँ से कॉपी करना है और सीधे वहाँ पेस्ट करना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पास हम कॉपी किए और यहाँ पास हमने पेस्ट किया और यहाँ पास जो गो है उस पर हम क्लिक करते हैं, ठीक है। सो यहाँ पास अभी कुछ एरर्स आ रहा, तो देखिए एरर्स क्यों आ रहा, क्योंकि अभी हमने डेटाबेस पहले तो हमें एक डेटाबेस क्रिएट करना पड़ेगा। तो चलिए डेटाबेस का हम क्रिएट कर लेते हैं। सबसे पहले नाम क्या देना है देखते हैं हम, और उस डेटाबेस का नेम क्या रखना है, यहाँ पास एज रखना है, ठीक है। तो यहाँ पास डेटाबेस का नेम जो है एजेस रहेगा। तो चलिए यहाँ पास हम क्रिएट करते हैं। आ, ये है हमारा। आ, तो ये सबसे पहले हम कमांड लिखेंगे क्रिएट डेटाबेस, डेटाबेस, ठीक है। आ, नाम क्या रखना है, एज, तो ए जी ई एस, ओके। तो ये हो गया हमारा डेटाबेस क्रिएट, ठीक है। तो यहाँ पास हम इसे करेंगे गो, ठीक है। ये हो गया हमारा डेटाबेस क्रिएट, ओके। फिर से हम जाएंगे यहाँ पास, आ, यहाँ पास आप देख पाएंगे एजेस नाम का डेटाबेस हमारा क्रिएट हो चुका है, ठीक है। सो इसे हम क्लिक करेंगे और इसके बाद हम फिर से जाएंगे MYSQL में, sql में। अब इसके बाद यहाँ पास जो हमारा टेबल है ना उसे हम सीधे पेस्ट करते जाएंगे। यहाँ से तो पूरा हम कॉपी कर लेंगे और कॉपी करने के बाद यहाँ हम सीधे जाके पेस्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पास हम पेस्ट करते हैं और गो करते हैं। ये हो गया हमारा, ठीक है, टेबल क्रिएट हो गया। फिर इसके बाद यहाँ फिर जाएंगे और फिर इसके बाद यहाँ पास हम टेबल के अंदर सब इंसर्ट कर देंगे नेम और एज, ओके। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पास फिर से MYSQL में जाना है और इससे हटाना है और हटाने के बाद यहाँ पास फिर से पेस्ट करना है और फिर इसके बाद गो, ओके। तो यहाँ पास हम करते हैं, ये हो गया हमारा। और फिर इसके बाद यहाँ पास अगला जो है यहाँ पास आपका कमांड इसे कॉपी करना है, ओके। और कॉपी करने के बाद यहाँ पास फिर से MYSQL में और इसे हटा देना है सबको, आ, ये हटाया और फिर इसके बाद पेस्ट किया और फिर इसके बाद गो, ओके। अब यहाँ पास आप देख सकते हैं जैसे इसे हमने पेस्ट किया तो यहाँ पास आप देख सकते हैं आपके पास ऑप्शन आ चुके हैं, यहाँ पास देख सकते हैं। तो यहाँ पास जो आपका पहला वाला ए है, ठीक है, यहाँ पास आपको बताया भी होगा मैच करना चाहिए। देखिए यहाँ पास क्या है, आ, क्या आना चाहिए, देखिए जीरो ए सेवन स्टार्ट कहाँ से होना चाहिए, जीरो ए सेवन, वो वाला कोड आपको कॉपी करना है, ओके। तो यहाँ पास देखिए जीरो ए सेवन जो पहला कोड है, यहाँ आप देख सकते हैं इसका जो स्टार्टिंग है जीरो ए सेवन है, इसे कॉपी आप कर लीजिए और सिंपली यहाँ पास जाके आपको पेस्ट कर देना है, ठीक है। सो यहाँ पास आप इसे पेस्ट करिए, ठीक है। ये कोड जो है चेंज होते रहता है, नहीं मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता। सो यहाँ पास जैसे हम सबमिट करेंगे तो यहाँ पास क्या आएगा, देखिए योर आंसर इज़ करेक्ट, ठीक है। तो ये हो गया आपका आ, जो असाइनमेंट है डन हो चुका, इसे आप यहाँ से डन कर दीजिए, ओके। आ, इसे हम हटाते हैं, इसकी कोई काम नहीं, ठीक है। तो यहाँ पास देखिए जो आपका ये वाला भी, इसे हम रिफ्रेश करेंगे तो ये हमारा ग्रीन टिक हो जाएगा, ओके। तो।
ये देखिए आपका ये भी week 2 का कंप्लीट हो चुका है। ओके, अब यहाँ पास इसके बाद हम आते हैं यहाँ और यहाँ पास हम week 3 पे चलते हैं। ओके, तो जल्दी जल्दी से हम week 3 का भी कंप्लीट करते हैं इसी प्रकार फटाक से। तो यहाँ पास इस वीडियो को हम करते हैं, सभी को हम ग्रीन टिक करते हैं वीडियो लेक्चर्स को। ओके, आ, ये करना ज़रूरी नहीं है लेकिन फिर भी कर देना चाहिए, है ना। आ, Coursera वाले को लगना चाहिए कि हमने हाँ किया है, कुछ पढ़ा है, है ना। बाकी आपको पढ़ना ज़रूरी है, नॉलेज मिलेगा। ओके, तो ये हो गया। फिर इसके बाद ये हो गया और इसके बाद ये रेशनल डेटाबेस डिज़ाइन, ओके, इसे भी मैं ख़त्म करता हूँ। ये हो गया। अब यहाँ पास प्रैक्टिस क्विज है जिसे हम कंप्लीट करेंगे। तो देखिए जल्दी से यहाँ पास स्टार्ट असाइनमेंट पे क्लिक करेंगे हम फटाक से। ओके, तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पास आप देख सकते हैं मैंने सारे क्विज को टिक कर लिया, तो आप यहाँ पास देख सकते हैं। ओके, तो यहाँ पास आप क्वेश्चन के आंसर देख लीजिएगा। ओके, वीडियो को रोक रोक कर देखते जाइए, ठीक है। और फिर इसके बाद हम करते हैं जल्दी से सबमिट और देखते हैं हमारा कितना ग्रेड बनता है, ठीक है। तो चलिए सबमिट करते हैं और सबमिट करके देखते हैं। ओके, तो कंग्रेचुलेसन, और हमने 80% ही ग्रेड अचीव किया। तो देखते हैं कौन-कौन से गलत हो चुके हैं हमारे। ठीक है, ठीक है, ये सही है। ओ नाइन्थ, नाइन्थ में क्या था, ठीक है, कहाँ गया भाई, ठीक है, नाइन्थ का गलत है। फिर इसके बाद इलेवेंथ का गलत है, आ, फिर इसके बाद यहाँ पास दो गलत हैं, बाकी सब बढ़िया। ओके, तो ठीक है, कोई नहीं, हम यहाँ हो चुके हैं पास। अब यहाँ पास हम करेंगे go to next item. Okay, तो यहाँ पास हमारा जो week 3 का है, इसे असाइनमेंट को मैं करता हूँ सबसे पहले मार्क एज कंप्लीट, और ये इस, इस असाइनमेंट को हम करेंगे, ठीक है। week 3 का क्विज हो चुका हमारा। ओके, अब यहाँ पास हमें इसमें करना क्या है देख लेते हैं सबसे पहले। ठीक है, हमें इसमें करना क्या है, यहाँ पास हमें एक म्यूज़िक नाम का डेटाबेस क्रिएट करना है, और इसके बाद यहाँ पास हमें एल्बम, उसमें एल्बम लाना है, आर्टिस्ट लाना है और जेनरिक लाना है और ट्रैक लाना है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमें करना है, तो जल्दी से करते हैं, ठीक है। तो चलिए करते हैं अनग्रेडेड एक्सटर्नल टूल पे जाके। ओके, तो यहाँ पास हम इसे क्लिक करते हैं I agree पे, और यहाँ पास ओपन टूल करते हैं, ठीक है। अब आप यहाँ पास देखिए इन सब का देखिए सबसे पहले ट्रैक टेबल का स्क्रीनशॉट लेना है, फिर इसके बाद ए, किसका लेना है यहाँ पास देखिए एल्बम का लेना है, और फिर इसके बाद यहाँ पास आपको आ, एक जेनरा का लेना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, सबका स्क्रीनशॉट लेते हैं और बनाते हैं सबसे पहले। ओके, तो यहाँ पास आपको डाटा कहाँ से मिलेगा, तो चलिए मैं सबसे पहले यहाँ पास टेबल क्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए हम आपको टेबल क्रिएट करना बताते हैं कैसे करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पास अपने आ जाते हैं लोकल होस्ट पे जो हमारा था, ठीक है। यहाँ पास हम sql पे आ जाते हैं और इसे हम करते हैं हटाते हैं और यहाँ एक डेटा बेस क्रिएट करते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो हमें यहाँ पास अपने लोकल सर्वर में आना है, ठीक है। तो ये हम आ चुके हैं, फिर इसके बाद MYSQL में, ठीक है। अब यहाँ पास मेक श्योर रहें कि आप यहाँ पास कोई डेटाबेस आपका ना हो, ठीक है। यहाँ पास केवल इतना हो, ठीक है, आपके पास कोई डेटाबेस यहाँ लिखा हुआ नहीं हो, ठीक है। तो यहाँ पास चलिए हम क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पास चलिए क्रिएट डेटाबेस डेटाबेस म्यूजिक, ठीक है। और यहाँ पास हम क्रिएट करते हैं तो यहाँ पास आप देख सकते हैं ये क्रिएट हो चुका है, ठीक है। अब इस डेटाबेस में हम आ चुके हैं, इस पर क्लिक करने के बाद एक बार, अब इसके बाद यहाँ पास आपको टेबल क्रिएट करने हैं आर्टिस्ट के आर्टिस्ट के। तो देखिए यहाँ पास हम नोट्स बना के रखे हैं, ठीक है। यहाँ पास अगर आपको ये नोट्स चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, ठीक है, वहाँ से आप ले लीजिएगा। सो यहाँ पास हम तीन टेबल बनाएंगे। तो चलिए सबसे पहले एक आर्टिस्ट का बनाएंगे, फिर एक एल्बम का बनाएंगे और एक जेनरा का बनाएंगे, ठीक है। सो यहाँ से हम तीनों को एक साथ बनाते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक हम कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पास हम इस पर आते हैं, ठीक है। और यहाँ पास हम सीधे इसे पेस्ट करके गो पे क्लिक करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पास आप देख सकते हैं तीनों टेबल एक साथ बन चुके हैं, एल्बम, आर्टिस्ट और जेनरा के, ठीक है। अब यहाँ पास इनमें हमें डाटा इंसर्ट करना है, तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं इंसर्ट करते हैं। तो यहाँ पास हमने सब कुछ बना के रखा है, आप यहाँ पास से ले सकते हैं और यहाँ पास आप, आप खुद से भी कर सकते हैं। यहाँ पास जो असाइनमेंट, रीडिंग असाइनमेंट है ना, सो इसकी मदद से आप खुद कर सकते हैं। ओके, सो यहाँ पास इसको आपको देखना है और यहाँ पास आप खुद कर पाएंगे। तो यहाँ पास जो सिंटेक्स है अगर आपको चाहिए तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप ले सकते हैं। ओके, तो हमें करना क्या अभी, हाँ ये हो गया। अभी हमें इसमें डेटा इंसर्ट करना है, तो चलिए यहाँ पास हम इंसर्ट करते हैं डेटा। अभी मैंने तीन किए हैं, एक और करना है आपको, एक और टेबल क्रिएट करना है जिसका नाम होगा ट्रैक। ओके, तो यहाँ पास हमने ट्रैक भूल गया था, चलिए ट्रैक को करते हैं, ट्रैक को भी कर देते हैं। ओके, तो यहाँ पास फिर से आना है और यहाँ पास मैं वो करता हूँ। ओके, तो ये हो गया, ट्रैक टेबल भी आ चुका है यहाँ पास। तो यहाँ पास ट्रैक टेबल बन चुकी है। अब इसे हम करते हैं, आ, इस पे हम करते हैं डाटा इंसर्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पास हम करेंगे इंसर्ट डाटा, तो यहाँ पास हम यहाँ से इन सारे में इंसर्ट करते हैं डाटा सबसे पहले सभी टेबल्स में। तो चलिए यहाँ से हम करते हैं इंसर्ट, ओके गो। तो यहाँ पास हमने डाटा भी इंसर्ट कर दिया, ओके। अब इसके बाद यहाँ पास हमको करना क्या है, देखिए यहाँ पास हमें कमांड देना है, ठीक है। और कमांड देने के बाद हमें उसका स्क्रीनशॉट लेना है। तो चलिए लेते हैं स्क्रीनशॉट कमांड देके। तो यहाँ पास इसे हम करते हैं पेस्ट और करते हैं गो, ओके। सो यहाँ पास सबसे पहले आपका स्क्रीनशॉट लेना है, स्क्रीनशॉट तो ये ले लिया हमने स्क्रीन, ओके। एक हमारा जो ट्रैक का है उसका भी स्क्रीनशॉट हमने, ये हमारा ट्रैक है, तो यहाँ पास हमें ट्रैक का भी स्क्रीनशॉट ले लेना है, ये हमने ट्रैक लिया, ठीक है। और एक हमें एल्बम का लेना है, तो यहाँ पास हमने एक एल्बम ले लिया, ठीक है। हमने तीनों पे क्लिक करके ले लिया, ओके। और तो यहाँ पास देखिए अब हम करते हैं इसे अपलोड। तो चलिए देखते हैं, सबसे पहले हमें ट्रैक टेबल अपलोड करना है। तो सबसे आखिरी में हमने कौन सा लिया था, ट्रैक लिया था, ये हमारा है ट्रैक, ठीक है, ये, ये वाला, ये वाला हमारा ट्रैक का है, ठीक है। सो इसे हम करते हैं अपलोड यहाँ पास। और दूसरा फिर हमने लिया था एल्बम का, तो यहाँ पास हमारा ये है एल्बम का, ओके। और फिर इसके बाद हमने जो कमांड दिया था ज्वाइन, डिस्टिंक्ट और वेयर का यूज करके, तो यहाँ पास हम कमांड का ले लेते हैं, ये हमारा कमांड का हो गया, ठीक है। सो यहाँ पास हमने तीनों को अपलोड, ए, अपलोड कर दिया और यहाँ पास सबमिट कर देते हैं, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा अभी डन। तो सबमिट हो जाओ भाई, ये हो चुका हमारा असाइनमेंट सबमिट, ठीक है। और यहाँ पास हमने इसे कर दिया डन, ओके। तो यहाँ पास आप देख सकते हैं, इसके बाद देखिए इसे हम करते हैं रिफ़्रेश और हमारे week 3 का जो असाइनमेंट है ये भी कंप्लीट हो चुका, ठीक है। तो ये हो चुका हमारे week 3 का असाइनमेंट कंप्लीट। तो इसे हमें रिफ़्रेश करना है तब हम देख पाएंगे, ठीक है। ब-, एक है बोनस मटेरियल, इसे भी कंप्लीट कर देते हैं फटाक से, ताकि यहाँ जब तक ग्रीन टिक नहीं दिखता ना तो जो दिल में सुकून है वो नहीं मिलता। सो हम आपको दिल में सुकून देंगे, ठीक है। तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं। आ, ये हो गया, आप भी लीजिए दिल में सुकून, ओके। सो यहाँ पास आप देख सकते हैं week 3 का भी जो ग्रीन टिक है वो आ जाएगा भी। सो ये हो चुका। अब इसके बाद देखिए अगला हम देखते हैं week4 का, ओके। सो स्टार्ट करते हैं week4 को।
तो सबसे पहले तो week4 में वीडियो लेक्चर है एक, तो चलिए इसे भी हम एंड करते हैं और फिर बताते हैं week4 के असाइनमेंट में क्या करना है। ये तो अच्छा असाइनमेंट है, ठीक है, ओके। तो ये हुआ ग्रीन टिक। अब इसके बाद हम रीडिंग असाइनमेंट को हम करते हैं कंप्लीट, ठीक है। काम आपका यहीं से होगा, ठीक है। ये जो आपका दिया है ना, इसी की मदद से आप काम कर पाएंगे, ओके। जो असाइनमेंट है वो बना पाएंगे। तो चलिए सबसे पहले करना क्या है आपको, आ, यहाँ देख लीजिए आप। सबसे पहले तो हम इसके उसमें आते हैं जो कि हमें असाइनमेंट जहाँ अपलोड करना है, ठीक है। सो यहाँ पास हम क्लिक किए, ओपन टूल किए, ठीक है। बाकी सब आपको तो मालूम ही है। तो यहाँ पास आपको फाइल अपलोड करनी है, तो टेबल्स फॉर द असाइनमेंट्स, ठीक है। सो यहाँ पास आपको टेबल्स बनाने हैं, ओके। तो बहुत सारी चीज़ें हैं आपको जेसॉन फाइल में अपलोड करनी है। तो यहाँ पास जो आपका टास्क है इस बार जेसॉन फाइल में आपको एक्सपोर्ट करके यहाँ पास अपलोड करना है, ओके। तो मैं आपको बताता हूँ आपको क्रिएट कैसे करना है। तो यहाँ पास जैसा कि मैंने आपको बताया था, आपका काम इस बार यहीं से होने वाला है, ठीक है। सो सबसे पहले आपको टेबल्स बनाने हैं, ठीक है। उसमें न, आ, नाम इंसर्ट करना है, ओके। तो सब कुछ करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम टेबल्स बना लेते हैं, ओके। तो यहाँ पास अपने आ जाते हैं हम लोकल होस्ट में स्ट्रक्चर, और जो हमारा आ, जो हमारा डेटाबेस होगा वो किस नाम से होगा सबसे पहले तो यही देख लेते हैं। तो कहाँ गया हमारा डेटाबेस, रोस्टर नाम का डेटाबेस होगा। तो यहाँ पास हम सबसे पहले तो डेटाबेस क्रिएट कर लेते हैं। तो क्रिएट डेटाबेस रोस्टर, ओके। तो यहाँ पास हम क्रिएट कर लेते हैं फटाक से। तो यहाँ पास आप देख सकते हैं ये रोस्टर नाम का डेटाबेस हमारा क्रिएट हो चुका है, ओके। तो यहाँ पास इस पर क्लिक करने के बाद हम यहाँ पास MYSQL पे आ जाते हैं, यहाँ पास sql पे। अब यहाँ पास हम जो टेबल है वो क्रिएट करते हैं और डेटा को इंसर्ट करते हैं, जो कि हमारा ये रीडिंग असाइनमेंट दिया गया था, इसी की मदद से हम सब कुछ करेंगे, ओके। तो चलिए यहाँ पास हम पेस्ट करते हैं और गो करते हैं, ओके। आ, ओके, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पास बस। तो यहाँ पास जो हमारा रोस्टर का फाइल है वो हो चुका है क्रिएट। इसके बाद आपको आना है एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट पे, और इस एक्सपोर्ट पे आने के बाद आपको यहाँ पास देखिए इग्नोर ऑल, ओके। फिर इसके बाद यहाँ पास आपको कस्टम पे क्लिक करना है। कस्टम पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पास जेसॉन सेलेक्ट करना है। जेसॉन सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पास क्या करना है और कुछ नहीं करना है, यहाँ पास आपको गो पे क्लिक कर देना है। जैसे आप गो पे क्लिक करते हैं यहाँ पास आपका रोस्टर फाइल डाउनलोड हो जाता है, ठीक है। तो ये है आपका रोस्टर फाइल, ओके। अब यहाँ पास ये आपका रोस्टर फाइल है जो हो, हो चुका है डाउनलोड। अब इसे हम करते हैं अपलोड, ओके।
अगर आपसे रोस्टर फाइल बनाते नहीं बने, ठीक है, तो आपको करना क्या है, आपको मैं एक डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दूंगा, उसको आपको अपलोड करना है। और उसको भी अपलोड करने से पहले उसमें भी थोड़ा सा आपको एडिट करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है। आ, सबसे पहले तो यहाँ पास मैं आप इसका टूल ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। और देखिए जैसे अभी हम आपको रोस्टर फाइल जो मैं आपको दूंगा, ठीक है, तो वो रोस्टर फाइल आपके में एरर्स आएगा, ठीक है। देखिए कैसे एरर्स आएगा। जो हमारा रोस्टर फाइल है, आ, ये हमारा रोस्टर फाइल, ओके, इसे मैं अभी अपलोड करता हूँ और आपके में देखिएगा एरर्स आएगा। इसे मैं करता हूँ सबमिट। देखिए यहाँ पास जो नेम है वो मिसमैच है, ओके। देखिए यहाँ पास, तो यहाँ पास जो नेम है वो मिसमैच होगा। तो यहाँ पास आप देखिए यहाँ पास फर्स्ट में ओ जेड होना चाहिए, तो यहाँ पास रिहान है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पास आपका जो कोर्स डेटा है ये है, ठीक है। आपको कोर्स डेटा चेंज करना है। यहाँ पास आप देख सकते हैं ये है आपका कोर्स डेटा, ठीक है, और इसे आपको चेंज करना है रोस्टर में आपके। तो आपको अपने रोस्टर में आ जाना है। देखिए कहाँ गया हमारा रोस्टर, हम आप फाइल खोल लेते हैं अपना और डाउनलोड, और हमने जो डाउनलोड किया था अपना रोस्टर, इस पर कुछ थोड़ा सा एडिट करना पड़ेगा और कुछ नहीं, बस बाकी आप अपलोड कर दीजिएगा, काम हो जाएगा आपका। ये है, आपको इसको मैं आप अपने एडिटर में ओपन कर लीजिएगा। मैं इसे ओपन करता हूँ आप विजुअल स्टूडियो में, ठीक है। आप इसे नोटपैड में भी ओपन कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसे अपने विजुअल स्टूडियो में ओपन करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पास आप देख पा रहे होंगे, तो नेम डेटा वाला कहाँ है, यहाँ पास है, ठीक है। सो ये जो डेटा है ये है आपका, ठीक है। तो फर्स्ट में यहाँ पास आप देख पा रहे होंगे पहला कहाँ है, ये है पहला। यहाँ पास आप देखेंगे पहला है, पहला में रिहान है, जबकि क्या होना चाहिए, ओ जेड होना चाहिए, ठीक है। सो देखिए मैं आपको बताता हूँ यहाँ से, देखिए ये ओ जेड है पहला। अब यहाँ पास पहला कहाँ है, ये है, ठीक है, ये है हमारा पहला, और पहला में रिहान है, तो हमें क्या करना है, ओ जेड कर देना है, ओके। तो यहाँ पास हम इसे ओ जेड कर देंगे, ठीक है, ये हमने कर दिया ओ जेड। फिर इसके बाद दूसरे में क्या है, व्यू, ठीक है। तो यहाँ पास हम इसे दूसरा कहाँ है, यहाँ पास देखिए दूसरा ये है, ठीक है। यूजर यहाँ पास यूजर आईडी देखना है यहाँ यहाँ पास, ठीक है। तो दूसरा यूजर आईडी ये है, यहाँ पास इसे हम यहाँ पास व्यू कर देते हैं, ठीक है। आ, हेली, तो यहाँ पास तीसरे में हेली, तो यहाँ पास तीसरा कहाँ है, ये, ठीक है। इसी तरह चौथा, ओके, चौथा कहाँ है यहाँ पास, ये है मानस है इसमें, तो यहाँ पास हमने इसे चेंज कर दिया। इसी तरह आपको सभी चेंज कर देना है, ठीक है। और ये जो रोस्टर फाइल है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप यहाँ पास चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पास हमें पांचवा चेंज करना है, आ, पांचवा कहाँ गया, ये सबसे नीचे, ओके। और फिर इसके बाद यहाँ पास ये है, छठवा कहाँ है, ये है, जल्दी से चेंज कर देते हैं, पंद्रह है, ओके, फटाक से चेंज करेंगे। आ, इसके बाद सातवां।
इसके बाद आठवां। यहाँ से हम कॉपी कर रहे हैं, वहाँ जाके पेस्ट कर रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद नौवा, इसके बाद दसवां, इसके बाद ग्यारहवा। बस यूज़र आईडी का क्रम देखना है, ना कि वो जो सीरियल क्रम है उसका, ठीक है। यहाँ आप देख सकते हैं यूज़र आईडी में क्रम दिए है, ऊपर नीचे क्रम है, लेकिन जो यूज़र आईडी है उसमें क्रम है, ठीक है। इसके बाद बारहवा, इसके बाद तेरह, ओके, और इसके बाद चौदह, इसके बाद ये है पंद्रह, ये है, और इसको कर देना सिंपली सेव, कंट्रोल एस दबा के, ठीक है। तो ये हो चुका हमारा सेव। अब इसके बाद वही रोस्टर फाइल को देखिए हम अपलोड करेंगे यहाँ पास, तो अपलोड हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, आ, ये हो गया हमारा सेव और इसे हम करते हैं अपलोड और ये हम करते हैं सबमिट, ओके। तो देखिए ये हो चुका सबमिट, ठीक है। जैसे हमने नेम चेंज किया तो ये हो गया हमारा सबमिट, ठीक है। तो जो रोस्टर फाइल दूंगा तो उसे आपको एडिटर में ओपन करना है और एडिट करके उसे सेव कर देना है फिर से, और फिर इसके बाद अपलोड कर देना है और फिर सबमिट कर देना है और फिर इसके बाद यहाँ पास आपको डन करना है, ठीक है। सो यहाँ पास आप देख पा रहे होंगे कि आपको जो असाइनमेंट है ये हो चुका है ग्रीन टिक, जैसे इसे हम रीलोड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पास आप देख सकते हैं, ये देखिए हो चुका, ठीक है। और यहाँ पास जो बोनस मटेरियल है इसे भी हम जल्दी से ग्रीन टिक ला देते हैं, ओके सर। तो यहाँ पास हम करते हैं कंप्लीट, इसे भी हम करते हैं complete, mark as complete, okay, mark as complete, okay. ये हमारा week 3, week 4 भी हो चुका कंप्लीट, ओके। सो यहाँ पास अभी देखेंगे कि हमारा जो सर्टिफिकेशन है वो हो चुका कंप्लीट। यहाँ पास आप देख सकते हैं सर्टिफिकेट आपका आ चुका है, इसे आप डाउनलोड कर लीजिए, आप इसे लिंक्डइन पे शेयर करिए, ठीक है। आप कहीं भी इसे शेयर कर सकते हैं। तो इसे हम डाउनलोड कर देते हैं और जिसका है उसको हम दे देते हैं कि ये है भाई आपका सर्टिफिकेट, ठीक है। सो इसे हम डाउनलोड पे रखेंगे, सिंपली अपने मेन फाइल पे नहीं रखेंगे। आ, अभिषेक गुप्ता SQL, ओके, ठीक है, ये हो गया। तो इसे शेयर भी कर सकते हैं लिंक्डइन, ट्विटर, व्हाट्सअप, जहाँ जहाँ आपको शेयर करना है। ओके, डन हो चुका है ये आपका सर्टिफिकेशन। अब यहाँ पास इसके अगले वीडियो में हम देखेंगे टेबलू का, ठीक है। अगर वीडियो में कोई भी डाउट हो तो आप हमें comment करके पूछ सकते हैं, मैं आपको comment पे इसका आंसर ज़रूर दूंगा, ठीक है। बाकी instagram पे डीएम कर सकते हैं, ठीक है, लिंक्डइन पे भी डीएम कर सकते हैं। सो, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।